प्रफ़े के तरफ़ा गळी अंदर हमको विना बताए ऐसी जगा भेजा जा रहा था माहूल गाओ इसका हमने विरोध गया और अभी हमको वापस बुला गया रात में साड़े ग्यारा बजे नोटीस लगी जब पूरे लोग तबावी पढ़के सो जाते हैं तब रात में साड इसने बाकि एक तो चालीच पटले घर लेलेंगे और जो आपके भी नहीं मिलेगा तो मेरा कहने का मतलब यह था कि आज जब मैं वार्ड ओफिसर और बड़े अधिकारियों के सामने गया और उनके सामने एक्डम रोके गिर गया पैर उपर के भाई हमारा रमदान चल रहा है हमारे लोग अलग तैयारी में चल रहे है आप जो भी करना चाहते है वो करिए लेकि हम आपको तोड़ेंगे एक तारिक को हम आपका डिमोलिशन करेंगे साया आप हटो या ना हटो मैंने फिर भी रिक्वेस्ट किया कि सर अमारे लोग एतिकाफ में हमारी गली के अंदर मस्जीद है एक ऐसी चीज है जिसमें आदमी मस्जीद के अंदर ही रहता है दस दिन तो हमारी गली के अंदर बहुत से लोग एतिकाफ में बैटे हुए कम से कम उस एतिकाफ वालों के लिए हमारे लोग सोचे के एतिकाफ चल रहा है तो भी ये मस्जीद तूटेंगे ये घर तूटेंगे लोग तूटेंगे हमारा इतिकाफ भी तूडियागा उस वजे से तो मैं सब लोगों से यह रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमारे लोगों के साथ हम बहराम वालों के साथ हम को लेली गली वालों के साथ हम रंगुन वालों के साथ में गरत हो रहा है तो हम सिर्व आप लोगों से इतना ही चाहर है कि आप सब बहराम वाले नोपड़े वाले जो भी करता हूं अल्ला के वास्ते अल्ला के वास्ते हमारी उक्मत का हमारा साथ दीजिए और हमारे लिए आई आगे वड़कर हम बहुत परिशाने हमारे लोग हमारे लोगों के पास घर मी रहने वाला है आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आम लोग के लिए आगे आगे इसी वज़े से उन्होंने चीटिंग के साथ अपात रगिया है तो मैं बोल रहा हूं कि भाई मैं एक ऐसा लायक हूं कि मैं अपना घर बना लूँगा लेकिन जो नोग बना चुके वो नहीं मना सकते वह बांदरा में घर अपना उन लोगों के लिए हमारी उम्मत के लोग साम अब लोगों के लिए सामने आए आप से रिक्वेश्ट एक है इस वीडियो का वाइल करें हमार रमजान सा तूटने से बचाए अस्सलाम अलेकुम पसंद आया है तो लाइक करिए अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में क्यों क्रिश्चन है तो आप कमेंट करके